Hello friends, welcome to Annapurna's Kitchen. आज हम आपके लिए व्रत स्पेशल डिश लाए हैं, Sabudana Appe. Sabudana Appe जो टेस्ट में सेम Sabudana Vada जैसा लगता है, बट इस डिश में खास बात यह है कि ये बहुत कम तेल में बनते हैं और ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी और अंदर से काफ़ी अच्छे से फ्राई हो जाते हैं।
बनाना स्टार्ट करते हैं Sabudana Vada. उसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है sabudana. इसे मैंने चार से पाँच घंटे पहले भिगो के रखा था। आप देख सकते हैं ये अच्छे से भीग चुका है। साथ ही लिए हैं दो बॉयल आलू और इसे अच्छे से स्मैश कर लिया है। हरी मिर्च, इसे अच्छे से स्मैश कर लिया है, इसका पेस्ट बना लिया है। सेंधा नमक, हरा धनिया और तेल। सबसे पहले एक बर्तन लेती हूँ, खाली पतीला, उसमें हम डालेंगे sabudana, साथ ही डालेंगे पोटैटो जो हमने अच्छे से स्मैश कर लिए हैं, मिर्ची का पेस्ट, हरा धनिया और नमक। ये सेंधा नमक है जो उपवास में खाते हैं, इसे रॉक सॉल्ट भी बोलते हैं। स्वाद अनुसार हम डालेंगे इसमें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है आलू और sabudana, ताकि इसके अच्छे से बॉल्स बन सके। आप देख सकते हैं अच्छे बॉल्स बन रहे हैं। हमारा sabudana रेडी हो चुका है। अब इसे हम फ्राई करेंगे तेल में। उसके लिए मैंने लिया है अप्पे का पैन और उसे हम अभी गरम करने रख देंगे। पैन को गरम करने के लिए रख देते हैं। गैस चला लेंगे और इसे गरम होने देंगे। तब तक हम इस साबूदाने के छोटे छोटे इवन बॉल्स बना लेंगे।
ये बॉल्स मैंने बना लिया था एक, इसे रख देते हैं और इसी तरह सारे बॉल्स बना लेते हैं। लड्डू के जैसे हम बॉल्स बना रहे हैं इसके। आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पर हम इसे करेंगे आज शैलो फ्राई, वो भी अप्पे का जो पैन आता है उसमें। नॉर्मली जब हम sabudana का वड़ा बनाते हैं, डीप फ्राई करते हैं, तो बहुत तेल लगता है उसमें, इसलिए हम आज बनाएंगे अप्पे के पैन में, जो कम बहुत कम तेल एब्जॉर्ब करता है और साथ ही बहुत ही अच्छा भी बनता है। हमने ये बना लिया है। अब इसे हम फ्राई करेंगे। हमारा पैन भी गर्म हो चुका होगा, देखते हैं। हमारा पैन अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालते हैं तेल। थोड़ा थोड़ा तेल डालेंगे जैसे हम अप्पे में डालते हैं, और इसे हम ग्रीस कर लेंगे अच्छे से। और ये जो बॉल्स बनाए थे वो हम इसमें डाल देंगे। सारे बॉल्स डाल दिए हैं। अब इसे हम थोड़ा पलटा के देख लेते हैं कि ये चिपके हैं या नहीं। ये अच्छे से पलट रहे हैं हमारे। साथ ही हम इसके ऊपर से थोड़ा थोड़ा तेल डाल देंगे।
हमने इसे मीडियम फ्लेम पे रखा है, ज़्यादा हाई फ्लेम पे में भी नहीं रखा है, क्योंकि अगर हाई फ्लेम पे रखेंगे तो ये ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से थोड़ा कच्चा रहेगा। इसे पलटा लिया है सभी को। अब इसे हम एक प्लेट से पाँच से सात मिनट के लिए ढक के रख देंगे। ये हमारे पाँच से सात मिनट हुए नहीं है, फिर भी हम एक बार Sabudana Vada को देख लेते हैं कि वो एक साइड से हुए हैं या नहीं। इसे पलटा देंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है, ब्राउन कलर आ गया है। इसी तरह हम सारे पलटा देंगे। देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है, बहुत ही प्यारा कलर आया है। इसी तरह हम दूसरा साइड भी इसी तरह कर देंगे और इसे हम लो फ्लेम पे रखे हैं। आप चाहे तो मीडियम फ्लेम पे भी रख सकते हैं। सारे बॉल्स पलटा लिए हैं। अब इसे हम ढक के रख देते हैं। साथ ही हमने बचे हुए साबूदाने के सारे बॉल्स रेडी करके रख दिए हैं। हम एक बार चेक कर लेते हैं हमारे Sabudana Vada हुआ है या नहीं। हमारे वड़े हो चुके हैं ऑलमोस्ट। एक बार पलटा के देख लेते हैं। दोनों साइड से क्रंची हो गए हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह हमारे दूसरे बॉल्स भी हम अप्पे पैन में डाल देंगे। थोड़ा सा तेल डाल देते हैं।
और ये बॉल्स डाल देते हैं। हमने सारे बॉल्स डाल दिए हैं। अब इसे ढक के रख देंगे और थोड़ी देर बाद ऊपर से भी हम एक बार तेल लगा लेंगे और फिर पलटा लेंगे। हमारा Sabudana Vada रेडी हो चुका है। मैं इसे आपको तोड़ के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं सेम जैसे हम तेल में डीप फ्राई करते हैं वैसे ही बना है और बहुत टेस्टी लगता है। कम तेल में बना है, हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। इसे हम छाछ के साथ सर्व करेंगे। आप चाहे तो टोमेटो सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, आप भी घर पे बना के देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.